परंपवित्र पुर्षतं मास अधिक मास के अंदर ठाकोरजी को विभिन प्रकार के मनोड़तों के माध्यम से तत्सुप के भाव को प्रभु प्रसनता के भाव को जागरूद करते हुए अलग-अलग मनोड़त किये जाते। अनकुट के अंदर भगवान सकडी के अलग-अलग वानकियों को भोग आरोग दोते हैं दुदगर की भी विशिष्ट सामगरी ठाकोजी को धरी जाती है छप्पन भोग में अलग-अलग प्रकार के अंसकडी की सामगरी धरी जाती है तो एक भाव प्रगट हुआ के सुका मेवा का छप्पन भोग भी किया जाए और ठाकोजी को भोग धराने के बाद वईश्णव में वो प्रसादी का वित्रण हो गरीब जनों के अंदर वो प्रसादी का वित्रण हो तो प्रभू के चपन भोग के साथ साथ एक मानोता का चपन भोग भी हो भगवान कृष्ण बुरज के अंदर प्रगट हुए और अलगलग लीलाए भगवान ने की वही लीलाओ का एक प्रकार का प्रेजेंटेशन कुष्टीमार की हवेलियों के अंदर मनुरत के स्वरूप क किया जाता है तो भगवान मन रूपी रथ में विराजमान होकर अलग-अलग प्रकार की जो भी प्रेज़ना करवाते हैं और भगवत प्रित्यर्थ जो भी आयोजन होते हैं वो भगवान की कुष्टीमार की कोई भी हवेली में यह सुका मेवा का बड़ो भोग का बहुत सा है और काफी लोग दर्शन के लिए भी आज यहां उपस्तित हुए है और प्रभु भी बहुत प्रसंद है